क्या आप जानते हैं कि आयशर की बस ड्राइवर को बस चलाना भी सिखाती है? आयशर में फ्यूल coaching system आता है जो ड्राइवर को बेस्ट फ्यूल एफिशिएंसी निकालने के लिए गाइड करता है। कब कितना एक्सेलरेट करना है और कब गियर चेंज करना है, ये सारी इंफॉर्मेशन इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आती है। ये है आयशर की Skyline Pro Next B S six buses जो 3000 सीरीज प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है। ये एक प्रीमियम स्कूल बस है जिसका आज हम एक्सटीरियर और इंटीरियर वॉक अराउंड करेंगे और आपको इसके features और स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताएंगे।
इस 3000 सीरीज प्लेटफॉर्म पे Skyline Pro Next 3009 और 3010 बसेस आती हैं जो डिफरेंट व्हील बेस में अवेलेबल हैं। ये 52 से 72 सीटर ऑप्शंस में अवेलेबल हैं। इनमें से 3010 एल की लेंथ और व्हील बेस मैक्सिमम है और इसकी सीटिंग कैपेसिटी भी सबसे ज्यादा है। और आज हम आपके लिए लाए हैं आयशर के नेक्स्ट प्लेटफॉर्म से Skyline Pro 3010 L two by two seating configuration वाली 40 प्लस ड्राइवर स्टाफ बस और थ्री बाई टू कॉन्फ़िगरेशन के साथ 62 प्लस ड्राइवर स्कूल बस। तो चलिए इसके एक्सटीरियर वॉक अराउंड से स्टार्ट करते हैं।
इस बस का फ्रंट डिजाइन मॉडर्न है with a wide grille, large logo and angled headlamp assembly. तो इसके हेडलाइट्स दिखने में अट्रैक्टिव हैं और ये पूरा हेलोजन सेटअप है। हेडलैम्प्स के नीचे ही आपको फॉग लैम्प्स लगाने का ऑप्शन मिलता है। बिल्कुल नीचे आपको रिफ्लेक्टिव टेप देखने को मिलती है जो बस की विजिबिलिटी बढ़ाती है। इसकी विंडशील्ड बहुत बड़ी है और इस पे सिजर टाइप वाइपर्स हैं जो ड्राइवर के सामने के एरिया अच्छे से कवर करते हैं। दोनों साइड में बड़े ओ आर वी एम्स के साथ साथ ब्लाइंड व्यू मॉनिटर भी दिया गया है जो ड्राइवर के लिए यूजफुल है। इसके फ्रंट में hydraulically assisted front openable panel है with a wide air dam जो इंजन को ठंडा रखता है। इसमें 235/75 सेक्शन ट्यूबलेस टायर्स आते हैं with a radius of 17.5 inches. इसके रियर में भी सेम प्रोफाइल के चार टायर आते हैं टू कैरी एक्स्ट्रा वेट। इसमें पैराबॉलिक सस्पेंशन सेटअप है और इसके अलावा एंटी रोल बार भी है जो एक अच्छा safety feature है। ये फास्ट कॉर्नरिंग और अनइवन रोड्स पे बॉडी रोल रिड्यूस करता है। ड्राइवर डोर के नीचे एयर फिल्टर आता है and there is the footstep and grab handle as well, जिसे यूज करके ड्राइवर अपनी सीट पे कन्वीनियंटली बैठ सकता है। साइड पे मार्कर्स भी हैं जो नाइट ड्राइव्स पे बस को बेटर विजिबिलिटी देते हैं। यहाँ फर्दर आपको फ्यूल टैंक और एड ब्लू टैंक मिलेगा। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी 160 लीटर्स की है और एड ब्लू की 27 लीटर्स है।
एज अ safety measure इसमें थ्री गार्ड रेल्स भी आती हैं।
रियर डिज़ाइन की बात करें तो ये कंटेम्प्ररी है।
और यहाँ हेलोजन टेल लैम्प और टर्न इंडिकेटर्स हैं। यहाँ पे आपको आइशर की लेटरिंग मिलेगी with Skyline Pro badging and this robotic arm badge that symbolizes build with precision at this bus body plant at Baggar. इसकी रियर डिक्की इस तरह मॉडिफाई की गई है कि नाइट्रोजन एंड वाटर टैंक जैसे fire alarm and protection system components को कैरी कर सके। इसके अलावा यहाँ चार पार्किंग सेंसर्स हैं that help while the driver is reversing the bus. Side profile की बात करें तो यहाँ भी विंडो के नीचे एक ग्राफिक स्ट्रिप रन कर रही है। So the overall design looks neat. इसका स्पेयर व्हील चेसी पे माउंटेड है और उसके साइड में 12 वोल्ट की बैटरी मिलती है। इस बस में सिर्फ फ्रंट से एंट्री का प्रोविजन है। So this was all about the exterior. अब हम इसके इंटीरियर में चलते हैं। यहाँ ऊपर आने के लिए दो तरह के ग्रैब हैंडल्स हैं और थ्री स्टेप्स हैं और यहाँ फुटवेल लैम्प भी है जो डोर ओपन होने पे ऑटोमेटिकली ग्लो करता है। इन स्टेप्स की हाइट स्टूडेंट्स के लिए एडिक्वेट है, सो बोर्डिंग और डी बोर्डिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए और एंटी स्लिप सरफेस से एक्सीडेंटली फिसलने या गिरने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। रूफ के मिडल में आपको लंबी ग्रैब रेल और साथ में लाइट स्ट्रिप मिलती है जो बैक तक स्ट्रेच होके पूरी बस को कवर करती है। इसमें बेंच टाइप सीट्स हैं थ्री बाई टू कॉन्फ़िगरेशन के साथ, सो आपको ड्राइवर के अलावा 62 सीट्स मिल जाती हैं। आयल में मूवमेंट स्मूथ हो उसके लिए मिडल में इनफ वॉकिंग रूम है और सभी सीट्स के एज पे ग्रैब हैंडल्स प्लेस्ड हैं। बैग रखने के लिए सीट के ऊपर हैट रैक्स हैं और लास्ट सीट में एट स्टूडेंट्स के लिए जगह है और लेफ्ट साइड पे इमरजेंसी एग्जिट डोर है। स्कूल बस वर्जन में आपको येलो और ब्लू कॉम्बो के साथ सीट्स मिलती हैं जिससे बस का इंटीरियर ब्राइट लगता है। ओवरऑल इंटीरियर में फिट एंड फिनिश भी अच्छी है विद अ नीट डिजाइन। सभी स्टूडेंट्स के लिए two point lap seat belts available हैं और उनके फ्रंट में ग्रैब हैंडल्स भी हैं। साइड पे बैठे पैसेंजर्स के लिए आर्मरेस्ट दिया गया है। ओवरऑल सीट्स कंफर्टेबल हैं with adequate padding on the back and base और एवरेज साइज स्टूडेंट्स के लिए यहाँ इनफ स्पेस भी अवेलेबल है। इसमें टिंटेड विंडोज मिलती हैं जो स्लाइड करके ओपन होती है और स्टूडेंट्स की किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन के लिए यहाँ पर पैनिक स्विचेस भी दिए गए हैं। यहाँ फ्रंट में ड्राइवर सीट के साइड पे फाइव स्पीड गियर बॉक्स है और इंजन के ऊपर थिक कवर दिया गया है जो हीट इंसुलेशन और लो एनवीएच लेवल्स मैनेज करता है। फ्रंट में लार्ज विंड स्क्रीन है और एक बड़ा आईआरवीएम है और यहाँ पे ड्राइवर के लिए फैन का ऑप्शन भी है। ड्राइवर सीट में फोर वे एडजस्टमेंट का ऑप्शन है। सीट एडजस्टमेंट लेवर्स के अलावा हैंड ब्रेक का लेवर भी इसी तरफ प्लेस्ड है। फ्लैट काउल की वजह से यहाँ ड्राइवर लेग मूवमेंट कंफर्टेबली कर सकता है। इसमें power steering मिलता है with tilt and telescopic adjustment. Driver की safety के लिए थ्री पॉइंट सीट बेल्ट भी है। स्टीयरिंग के राइट पे हेडलैम्प का स्टॉक है और इस पे cruise control का भी ऑप्शन है जिससे मिनिमम 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे एक्टिवेट कर सकते हैं। cruise control एक ऐसा फीचर है जो ड्राइवर फटीग कम करता है और फ्यूल एफिशिएंसी भी इंप्रूव करता है। स्टीयरिंग के लेफ्ट पे वाइपर ऑन करने का स्टॉक है। यहाँ स्पीडोमीटर के मिडल में डिजिटल एमआईडी मिलती है और यहाँ इंटीरियर लाइटिंग, फैन और मल्टी ड्राइव मोड्स के कंट्रोल्स हैं।
इसमें पावर, इको और इको प्लस तीन ड्राइव मोड्स हैं, जिन्हें driver अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चूज कर सकता है। Driver के लिए 12 वोल्ट सॉकेट भी है और म्यूजिक सिस्टम रेट्रोफिट करवाने का ऑप्शन भी, with two speakers in front and two in the rear. Bus के पेपर स्टोर करने के लिए यहाँ फ्रंट में स्पेस भी है और यहाँ बटन्स के साइड पे multi zone fire chase detection and activation system के स्विचेस हैं। इस बस में 40 से ज्यादा safety features हैं। इसमें से दो important features fire safety related हैं, fire detection and suppression system. ये सिस्टम इंजन कंपार्टमेंट में आग लगने पर डिटेक्ट करके driver को अलर्ट करता है ताकि वो टाइमली एक्शन ले सके और साथ ही साथ फायर को एक्सीडेंटली सप्रेस भी करता है। Fire alarm and protection system, ये सिस्टम पीछे passenger कंपार्टमेंट में आग लगने पर टाइमली डिटेक्ट करके सप्रेस करने में हेल्प करता है। इस बस का फ्रंट डिजाइन भी सेम है with same wide grille, large logo and angled headlamp assembly. Staff bus के एक्सटीरियर में एक मेजर डिफरेंस है और वो है extra luggage space in the back, जहां स्कूल बस में nitrogen and water tank place थे। साइड प्रोफाइल पे आपको ब्लू ग्राफिक देखने को मिलते हैं, so the overall design looks stylish. इस बस में भी जैक नाइफ डोर्स हैं, ये
न्यूमेटिकली कंट्रोल्ड है।
और बटन से ऑपरेट होते हैं। इस स्टाफ बस में टू बाई टू कॉन्फ़िगरेशन के साथ 40 प्लस driver सीटर का ऑप्शन मिलता है। स्टाफ बस में एसी का भी ऑप्शन है, जिसके कंट्रोल्स driver के लेफ्ट साइड पे हैं। इस बस में कॉर्पोरेट इंटीरियर थीम है with blue grey combination. Passengers को personal AC vent, personal armrest और पुश बैक सीट्स मिलती हैं with better cushion. Overall design is similar from exterior and interior, but इस बस की फील ज्यादा प्रीमियम और कॉर्पोरेट है। Eicher की बसेस टेक्नोलॉजी के मामले में भी आगे हैं। इस बस में कुछ एडवांस टेक्नोलॉजी features हैं, जैसे 100% connected telematics systems, my Eicher. ये सिस्टम आपको बस की रियल टाइम इंफॉर्मेशन देता है, जैसे फ्यूल कंजम्पशन, लोकेशन और मेंटेनेंस डिटेल्स। माई Eicher के की features, up time management, अपने बस की अप टाइम को ट्रैक करने के लिए, फ्यूल मैनेजमेंट, फ्यूल कंजम्पशन को मॉनिटर करने के लिए, ट्रिप मैनेजमेंट, ट्रिप्स को ट्रैक करने और ऑप्टिमाइज करने के लिए, डेडिकेटेड स्कूल बेस्ड ऐप। ये एक ऐसा कॉम्प्रिहेंसिव प्लेटफॉर्म है जो स्कूल ट्रांसपोर्टेशन ऑपरेशंस को स्ट्रीमलाइन करने के लिए डिजाइन किया गया है। ये सॉल्यूशन स्टूडेंट्स की safety को फोकस करते हुए दोनों स्कूल और पेरेंट्स के लिए बनाया गया है। इस ऐप के थ्रू स्कूल एडमिन और पेरेंट्स बस की इंफॉर्मेशन रियल टाइम में ट्रैक कर सकते हैं। फ्यूल coaching system,
ये सिस्टम ड्राइवर की ड्राइविंग हैबिट्स को इंप्रूव करने के लिए डिजाइन किया गया है। ये सिस्टम फ्यूल एफिशिएंसी इंप्रूव करने के लिए ड्राइवर को गाइड करता है।
Eicher Skyline Pro Next B S six school bus दो पावरफुल इंजन ऑप्शंस के साथ आती है। पहला इंजन है 3 लीटर E four seven four जो ऑलमोस्ट 140 हॉर्स पावर और 400 एन एम की पीक टॉर्क प्रोड्यूस करता है। इसके अलावा 3.8 लीटर E four nine four engine है जो और ज़्यादा पावरफुल है और 160 हॉर्स पावर और 500 एन एम की पीक टॉर्क प्रोड्यूस करता है। E four seven four engine के साथ 5 स्पीड और E four nine four के साथ 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आता है। आइशर का कहना है कि एफिशिएंट इंजन और एरोडायनेमिक डिजाइन की वजह से इसका फ्यूल कंजम्पशन कम है, जो अल्टीमेटली कॉस्ट इफेक्टिव है।
आइशर की बसेस के साथ आपको एक comprehensive up time support system भी मिलता है, जो इंश्योर करता है कि बस का डाउन टाइम कम से कम हो ताकि बिजनेस ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो सके। इसके लिए आइशर का कॉल सेंटर 24/7 अवेलेबल है। इंडिया में 335 वर्कशॉप्स हैं, रोड साइड असिस्टेंस है और प्रिडिक्टिव और रिमोट डायग्नोस्टिक का भी ऑप्शन है।
Eicher Skyline Pro B S six school bus safety, comfort, technology, performance and fuel efficiency के मामले में एक कंपेलिंग पैकेज है। इसके पावरफुल इंजन्स और एडवांस टेक्नोलॉजी आपको एक रिलायबल और एफिशिएंट परफॉर्मेंस देंगे जो आपके बिजनेस को बूस्ट कर सकती है। वी होप ये वॉक अराउंड वीडियो से आपके इस बस से रिलेटेड डाउट्स क्लियर हुए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें और ऐसे ही कंटेंट के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।